नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सूरज अग्रवाल। आज आपको बताऊंगा कि आप गर्मी में अप्रैल, मई, जून में इतनी तपती गर्मी में कौन-कौन से परमानेंट फूलों के पौधे लगा सकते हैं। यह है रुक्मिणी या इक्सोरा। इसमें काफ़ी सारे वैरायटी आते हैं, वो कुछ बड़े पौधे होते हैं, कुछ छोटे। आजकल ड्वार्फ वैरायटी में बहुत बहुत सारे कलर वैरायटी आ गई है। तीस से चालीस तरह के कलर वैरायटी आपको ड्वार्फ में मिल जाएंगे। ये रुक्मिणी लगाइए, सालों साल आपके चलते रहेंगे। और इसमें जो बीज से भी इसको ग्रो कर सकते हैं या फिर कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। आजकल जो ड्वार्फ वैरायटी आ रही है ये कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। और ये जो फूल है, एक बार एक गुच्छा खिलने के बाद कम से कम एक से डेढ़ महीने तक ये गुच्छा बना रहता है। तो ज़रूर लगाइए इक्सोरा या फिर रुक्मिणी। अब मैं आपको जो दिखाता हूँ बहुत ही फेवरेट फ्लावर है ये अरेबियन जैस्मिन या बेला, बेला, बेली या चमेली, तरह तरह के नाम से ये जाने जाते हैं इसका शेप और साइज के अनुसार। लेकिन सारे बहुत ज़्यादा खुशबूदार होते हैं। शाम के वक्त ये फूल खिलते हैं और जहाँ पर भी ये फूल खिलते हैं तीस चालीस फुट दूर तक इसकी जो खुशबू है, महक यह बनी रहती है और आप वो शाम जो है रंगीन बनाती रहती है। तो आप ज़रूर से ये उसे उगाइए और आप देखिए इसका जो खुशबू का ये नज़ारा है, ये देखते रहिए। बेला या बेली, ये जो बेली का फूल है ये आप गर्मी के दिन में उगाइए। मेरे पास चैनल में वीडियो है कैसे इसमें आप सरसों की खली या डीएपी का कुछ खाद देंगे और प्रूनिंग कर दीजिए। इस वक्त आप मार्च अप्रैल में प्रूनिंग कर देंगे तो इसमें बहुत सारे ब्रांचेस आएंगे और एक साथ सैकड़ों फूल खिलेंगे। ये जो बेला भी बेली चमेली है, जितनी गर्मी जितनी धूप लगेगी उतने ही ज़्यादा फूल आएंगे। तो ये आप ज़रूर लगाइए। इसका कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं, बहुत आसानी से कटिंग लग जाती है। तीसरा है क्रोसांड्रा। ये क्रोसांड्रा जो है ये आपको केसरिया रंग का फूल होता है। इसमें कलर वैरायटी नहीं आती है, लेकिन इसमें बहुत बहुत ज़्यादा फूल आते हैं। ये कटिंग से भी लग जाता है। इसके सीड पॉट भी बनते हैं बहुत बहुत ज़्यादा। ये देखिए साइड में सीड पॉट बन रहे हैं। इसे आसानी से आप सीड पॉट से सीड कलेक्ट करके इसको लगा सकते हैं और सालों भर ये फूल देते रहते हैं। और ये जो पौधा है बहुत ही हार्डी पौधा है और ये आसानी से मरने वाला पौधा नहीं है। तो ज़रूर से आप लगाइए और ये बहुत ही अच्छा आपको फूल देता रहेगा। तो ज़रूर से आप क्रोसंडा लगाइए। इसमें फूलों में कलर वैरायटी नहीं आती है, लेकिन ये जो फूल है ये देखने लायक नज़ारा होता है। ये देखिए फूल का जो शेप है, इस तरह का जो शेप है, गुच्छों के जो फूल है ये बहुत कम दिखता है कोई भी वैरायटी में। और ये फूल का जो गुच्छा है काफ़ी दिन तक बना रहता है और ये कटिंग से आसानी से लग जाता है, तो आप उगा सकते हैं। और ये सालों साल चलने वाला पौधा है, बहुत कम है कि ये पौधा मरता है। बहुत आप थोड़ी थोड़ी सी भी केयर करेंगे तो ये पौधा चलता रहेगा आपको सालों साल। अब जो मैं आपको दिखाता हूँ ये तो एवरग्रीन पौधा है, इसका नाम है हिबिस्कस या गुड़ल। और गुड़ल में अभी तक जितनी वैरायटी मिलती है इसमें पुणे वैरायटी या फिर बेंगलोर वैरायटी या फिर ऑस्ट्रेलियन, अमेरिकन, तरह तरह के देसी सैकड़ों तरह के पौधे होते हैं। पूरी दुनिया में करीब दो हज़ार वैरायटी के गुड़ल पाए जाते हैं जो हाइब्रिड करके नए नए तरह के हाइब्रिड करके बनाते हैं। तो ये देखिए गुड़ल, गुड़ल तो ज़रूर आप उगाइए, ये कटिंग से बहुत आसानी से उग जाता है। अगर आप चाहे तो इसके बीज से भी आप लगा सकते हैं, लेकिन बीज से लगाना थोड़ा मुश्किल होता है। इसका देखिए ये जो कलर वैरायटी है, इसका फॉर्म है, फ्लावर का साइज है, तरह तरह के हर दिन आपको ये फूल देता रहेगा। आपको गर्मी में हो सर्दी में हो, साल भर ये फूल लेने के लिए आपको गुड़ल या हिबिस्कस बहुत अच्छा रहता है। ये देखिए कुछ मैंने पुणे वैरायटी के पौधे दिखा रहा हूँ। ये देखिए बहुत ही सुंदर और कुछ बेंगलोर वैरायटी के भी है और ये भी काफ़ी अच्छे छोटे से पौधे में देखिए कितने अच्छे फूल खिलते हैं। छोटा सा पौधा है और इसमें देखिए तीन चार तो फूल एक साथ आपको मिल जाएंगे। तो गुड़हल आप ये गर्मी में ज़रूर उगाइए क्योंकि गुड़हल गर्मी में बहुत अच्छा पनपता है और फूल भी काफ़ी अच्छा होता है और भगवान को चढ़ाने के लिए बहुत अच्छा रहता है ये गुड़हल का फूल। अगला जो है ये है पिनव्हील फ्लावर या चांदनी। अगर आपको घर में पूजा करते हैं तो हर दिन आपको फूल चाहिए तो ये चांदनी का एक पौधा आप ये चाइनीज़ चांदनी या छोटे सिंगल पेटल का, इसका बाई पेटल या मल्टी पेटल भी आता है। ये फूल द्वारा काफ़ी बड़ा होता है लेकिन छोटा ये पौधा जो है इसमें भी आपको सैकड़ों फूल मिल जाएंगे। चांदनी या पिनव्हील फ्लावर ज़रूर लगाइए, उसकी ज़्यादा केयर करने की जरूरत नहीं है। महीनों में एक बार एक मुट्ठी खाद दे देंगे, कॉम्पोस्ट बहुत हो जाएगा, बहुत अच्छा रहता है। छठा ये पोर्टुलका, ये पोर्टुलका ये नाइन ओ क्लॉक या टेन ओ क्लॉक या टाइम फूल करते हैं और ये परमानेंट पौधा इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि जो स्टेम है ये स्टेम से इसका आसानी से प्रोवाइड कर जाता है। तो थोड़ा स्टेम सूख जाए, स्टेम जो मोटी टहनी है इसको तोड़ के गाड़ दीजिए कहीं पर भी, ये आसानी से ये पनप जाता है। और ये हर दिन आपको सुबह आठ या नौ बजे ये खिलना शुरू होता है, दोपहर के तीन बजे तक ये खुला रहता है। हर दिन एक एक पौधे में एक एक गमले में आपका तीस चालीस फूल खिलते रहते हैं और ये जब तक धूप रहती है तब तक ये फूल खिला रहता है। तो आपको इसको केयर करने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा लिक्विड खाद आप डाल देंगे पंद्रह दिन में एक बार तो ये काफ़ी चलता रहेगा। और चूंकि ये सकुलेंट प्लांट है इसको ज़्यादा पानी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, तो लेकिन एक बात है इसको धूप बहुत ज़्यादा चाहिए, अगर धूप नहीं मिलेगा इसको तो फूल नहीं खिलेगा। तो ये देखिए कितना शानदार दिखता है इस तरह का हैंगिंग बास्केट में पोर्टुलाका लगाएंगे तो पोर्टुलाका लगाएंगे, तरह तरह के हंड्रेड सैकड़ों वैरायटी है। आजकल आप चाहते हैं तो सीड से भी, बीज से भी उगा सकते हैं। ये देखिए बीज से उगाए हुए कितने सुंदर फूल वैरायटी है। आजकल बहुत अच्छे अच्छे वैरायटी के पोर्टुलाका बीज से उगाए जा रहे हैं। ये आप कटिंग से भी इसको आसानी से उगा सकते हैं। नेक्स्ट जो है ये गार्डनिया, ये गंधराज। आप गर्मी में अगर सबसे खुशबूदार कोई फूल है तो ये गंधराज फूल है और ये शाम के वक्त खिलता है। ये सफ़ेद रंग का फूल है और ये देखिए एक बार फूल खिलने के बाद तीन चार दिन तक फूल खिला रहता है। एक बार कलियां बनने के बाद कम से कम भी सात आठ दिन लगते हैं इसके फूल खिलने में और फूल खिलने के बाद तीन दिन चार दिन तक ये फूल बना रहता है। तो गार्डनिया गंधराज आजकल ड्वार्फ वैरायटी का आ रहा है। आप कोई भी नर्सरी में जाएँ तो उनको कहिए कि ड्वार्फ वैरायटी के मैं आपको दिखाता हूँ। ये है ड्वार्फ वैरायटी, इसमें देखिए एक साथ बीस पच्चीस कलियाँ आती है और ये हर दिन आपको फूल देते रहेंगे गार्डनिया या गंधराज। डेढ़ से दो फुट हाइट में ये फूल गार्डन का पौधा हो जाता है। उसको ज़्यादा केयर की जरूरत नहीं है, इसका कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है, इसमें ज़्यादा केयर भी नहीं जरूरत नहीं है। महीनों में एक मुट्ठी कंपोस्ट दे देंगे तो ये काफ़ी है। हर दिन थोड़ा थोड़ा पानी इसको ज़्यादा चाहिए, धूप भी इसको ज़्यादा चाहिए, तो ये आपको ध्यान रखना है गार्डनिया का ग्रो करने के लिए ज़रूर उगाइए। अब जो मैं आपको दिखाता हूँ ये आठ नंबर बोगनवेलिया, इसको कागज़ फूल भी कहते हैं और ये बहुत ही सबसे हार्डी फूलों का पौधा है ये बोगनविलिया, और इसमें भी कम से कम एक से डेढ़ हज़ार कलर वैरायटी आपको मिल जाएंगे। इसके single petal, bi petal, multi petal, इसके ग्राफ्टेड वैरायटी मिल जाते हैं। एक एक प्लांट में आप चार चार पाँच पाँच तरह के जो फूल के जो टहनियाँ हैं इसको ग्राफ्ट करके एक पौधे से आप पाँच सात कलर के भी फूल ले सकते हैं। इस तरह से देखिए ये कितने कितने कलर वैरायटी में है। ये जो पौधे देख रहे हैं इसमें जो कलर वैरायटी ये ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है क्योंकि ये जो वीडियो किया गया है इसका कैमरा उतना अच्छा नहीं है, लेकिन आप अगर अच्छी तरह से देखेंगे सामने से इसका नज़ारा एक देखने लायक है। तो आप ज़रूर से बोगनवेलिया ज़रूर से उगाइए, ये आपका गार्डन के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। और इसको ज़्यादा पानी देने की ज़रूरत नहीं है, आप 40 से 50 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर तक ये पौधा आसानी से चल जाता है। अगर आपके बागान में ज़्यादा केयर करने की सुविधा नहीं है तो आप वहाँ पर बोगनविलिया लगा सकते हैं। पाँच सात वैरायटी के बोगनविलिया आप छत में आसानी से उगा सकते हैं, बैल्कनी में उगा सकते हैं। एक बात का ध्यान रखें कि धूप इसको चाहिए, धूप अगर अच्छी रहेगी तो ये फूल भी अच्छा खिलता रहेगा। इसमें पानी ज़्यादा नहीं चाहिए, तो आप दस पंद्रह दिन भूल भी जाएँ तो इसमें पानी देने की कोई दिक्कत नहीं है, पौधा मरता नहीं है, आसानी से ये पौधा मरता नहीं है। और जितनी भी गर्मी हो, धूप हो और पानी कम भी हो तो ये पौधा चलता रहता है। तो ये रहा इतना सारा तरीका का पौधा, आठ पौधा आप जरूर लगाइए इस गर्मी में, अप्रैल मई जून जुलाई तक ये पौधा आसानी से लगाइए और सालों साल इसमें से फूल लेते रहेंगे आप, और आपका जो छत है, बगान है, ये फूलों से महकाता रहेगा। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया, पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Gardening is my passion Hindi version नया है तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि इस तरह के वीडियो मैं लाता रहता हूँ। आपके सुविधा के लिए हमने gardening is my passion dot in नाम का एक वेबसाइट भी खोला, वहाँ से भी आप पौधे या बीज खरीद सकते हैं। आपको इस चैनल में आने के लिए, ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। आप आते रहिए।